दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने बात करी, अगर आपके पास पहले से ई डिस्ट्रिक्ट की आईडी थी उत्तर प्रदेश की किसी भी ज़िले की, वो भी बंद हो चुकी होगी और नए digital service प्रोवाइडर जो भी आए हैं, डीएसपी नए आए हैं, नई कंपनी आई हैं, उनमें आपको रजिस्टर रजिस्टर करने को बोला जा रहा होगा। तो इसी के बारे में बात करने वाला हूँ। पिछले वीडियो में हमने बात करी थी वाईएमटेक के बारे में। तो सबसे पहले आपको डिस्ट्रिक्ट पे जाना है और यहाँ पे 3.0 न्यू करके एक ऑप्शन है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं आपके सारे डिस्ट्रिक्ट और उनके सामने कौन सा डीएसपी है ये दिया गया है। तो अगर आपके सामने वाईएम टेक्नोलॉजी लिमिटेड है तो आप पिछला वीडियो देख लीजिए, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में है। इस वीडियो में हम बात करेंगे अगर आपके डिस्ट्रिक्ट के आगे CSC e governance India India limited है या फिर CSC WiFi चौपाल है आपके सामने। यहाँ पे देखिए किसी किसी डिस्ट्रिक्ट में, जैसे कानपुर देहात में आप देख सकते हैं CSC WiFi चौपाल है, CSC WiFi चौपाल और CSC e governance India limited अगर आपके सामने है तो आप इस वीडियो को देखिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों। मेरा नाम अनुपम, आप देख रहे हैं YouTube channel extra tech world. तो अगर आप नया REGISTRATION करना चाहते हैं, नए नया jan seva kendra लेना चाहते हैं, या फिर आपके पास पहले से था और आपकी आईडी अभी बंद है, या फिर आईडी सिर्फ प्रिंट मोड में है, या फिर नया आवेदन नहीं हो रहा है, तो आपको बोला जा रहा होगा कि हाँ आप नई कंपनी जो नया डीएसपी आया उसमें रजिस्टर कीजिए। तो अगर आपके सामने CSC है तो चलिए यहाँ पे बता दूँ आपको, लिंक दोनों के आपको यहीं पे मिलेंगे। साथ ही साथ ये सारी जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ इनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिलेंगे। अब यहाँ पे आप नीचे आइएगा तो यहाँ पे वीएलई REGISTRATION लिंक आपको दिया गया है कि आपको 3.0 स्कीम में किस तरीके से आप जो है अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे CSC ई गवर्नेंस यहाँ पे लिंक है, ये देख सकते हैं, यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। और इसी तरीके से CSC WiFi चौपाल का लिंक यहाँ पे है, इस पर आप क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरीके से सिर्फ दोनों का थीम यहाँ पे कलर चेंज है, बाकी सारी चीज़ें सेम है, अंदर भी सब कुछ सेम है, लिंक चेंज है। ओके, आपके सामने CSC ई गवर्नेंस है तो आप यहाँ पे e district U P dot C S C cloud dot in पे रजिस्टर करेंगे। और अगर आपके सामने CSC WiFi चौपाल है तो यहाँ पे आप e district U P dot C S C cloud dot in slash WiFi chaupal इस वाले लिंक पे आप जाएंगे, ग्रीन वाले पे, और वैसे आप यहाँ पे ये जो रेड कलर का है, ब्राउन कलर का है, इस पे आएंगे। ओके, तो यहाँ पे बिल्कुल सेम है, एक पे मैं बता देता हूँ, दोनों का सेम ही है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, इस तरीके से यहाँ पे ऊपर देख सकते हैं log in with digital sewa connect. इसके लिए आपके पास CSC ID होना जरूरी है। अगर आपके पास CSC ID नहीं है तो आप सबसे पहले CSC ID लें, उसके लिए हमारे आप पिछले वीडियोस देख सकते हैं किस तरीके से आपको CSC ID लेना है। देन यहाँ पे आप इस तरीके से आएंगे और प्रोसीड पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरीके का पेज आ जाएगा। अब यहाँ पे न्यू REGISTRATION का यहाँ पे ऑप्शन दिया गया, इस पर आप क्लिक करेंगे। फिर आप अर्बन से हैं या रूरल से हैं, यानी ग्रामीण क्षेत्र से हैं तो यहाँ पे रूरल पे क्लिक कीजिए, और शहरी क्षेत्र से हैं तो अर्बन पे क्लिक कीजिए। फिर यहाँ पे अपना नाम डालिए, मोबाइल नंबर डालिए, ईमेल आईडी डालिए। फिर यहाँ पे अपना स्टेट, डिस्ट्रिक्ट, ब्लॉक और यहाँ पे ग्राम पंचायत और विलेज, ये सारी चीज़ें डालिए। और उसके बाद में अगर आप नया RAGISTRATION करना चाहते हो तो यहाँ पे नो करके सबमिट कीजिएगा, और अगर आप पहले से ID है आपके पास तो यस पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे एग्जिस्टिंग DSP ID पूछी जा रही है, तो आपकी जो ई डिस्ट्रिक्ट की पिछली ID है उसको यहाँ पे लिख दीजिएगा और लिखने के बाद सबमिट पे क्लिक कर दीजिएगा। इस तरीके से आपका RAGISTRATION हो जाएगा। और RAGISTRATION के बाद जो अगला पेज आता है उसका स्क्रीनशॉट लेके जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट मैनेजर है jan seva kendra का, e district का, उनको व्हाट्सअप या मेल कर देना है, साथ ही साथ कॉल करके बता देना है कि आपने RAGISTRATION कर लिया है। तब आपकी जो बाधित सेवाएँ हैं वो फिर से शुरू हो पाएंगी। अधिक जानकारी के लिए आप पिछला वीडियो देख लीजिएगा, उसमें मैं थोड़ा एक्सप्लेन किया हूँ किस तरीके से क्या है। तो दो वीडियो में मैंने आपको एक में बताया कि वाईएम टेक्नोलॉजी में आप किस तरीके से कर सकते हैं वाईएम टेक्नोलॉजी, और अब बताया हमने CSC WiFi Chaupal और CSC e governance India private limited. इसी तरीके से आगे आने वाले वीडियोस में हम सभी कंपनी को यहाँ पे एक्सप्लेन करने वाले हैं, तो आप चैनल पे बने रहें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आपके स्टेट में ऐसी कंपनी है जिसका वीडियो हमने नहीं बनाया है तो कुछ वेट कर लीजिए, जल्दी वीडियो आ जाएगा। Then आप देख के सारी चीज़ों को समझ पाएंगे, फ़ीस को समझ पाएंगे। अब CSC की फ़ीस की बात करें, जिस तरीके से हम व्यायाम tech की बात की थी फ़ीस की, वहाँ पे पुरानों, पुराने जो थे उनके लिए 1000 थी। इसी तरीके से CSC ने जो है ओपनली यहाँ पे कोई फ़ीस नहीं बताई है। तो इस तरीके से आपको RAGISTRATION करना है। Then आपका जो डिस्ट्रिक्ट मैनेजर है वो आपके डिस्ट्रिक्ट और एरिया के हिसाब से प्रेफर करेंगे आपको क्या आपको अमाउंट देना है। और सारी कंपनीज का लगभग सेम रहेगा। अगर आप पुराने हैं, यानी कि पहले से jan seva kendra था, तो आप जैसे कि वाईएम टेक्नोलॉजी वाले 1000 ले रहे हैं तो ऐसे ही हज़ार पंद्रह सौ रुपये जो है वो लिया जाएगा। इसमें भी अगर अधिक लिया जा रहा है तो भाई आप उनसे बात कर लीजिएगा किस तरीके से आपका फ़ीस है, वो आपको समझा देंगे। तो फ़ीस के ऊपर यहाँ पे CSC ने कुछ क्लियर नहीं किया है, तो मैं भी आपसे कुछ क्लियरली नहीं बता सकता। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। अगर आपके डिस्ट्रिक्ट के सामने CSC WiFi Chaupal या CSC गवर्नेंस है तो इस ये वीडियो आपके लिए था। इस वीडियो को सभी के साथ शेयर कीजिएगा, तो सभी लोग अब जिनकी सेवाएं बंद हैं या फिर नया jan seva kendra लेना चाहते हैं तो वो अप्लाई कर पाएंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।